तो ये देखिए, ये है मेरा अकाउंट। आप अभी देख सकते हैं ओनली 78 के मंथली विजिटर्स आ रहे हैं। मैं टेस्ट कर रहा था कि अकाउंट क्यों ब्लॉक हो रहे हैं pinterest के, उस वजह से मेरे पांच अकाउंट पहले बैन हो चुके हैं। मैं आप लोगों को बता दूं, मैं भी आपके जैसा हूं, मेरे भी अकाउंट ब्लॉक होते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ट्वेल्व हॉप, फोर्टीन, सिक्सटीन, इलेवन, ऐसे डेली की होप्स आती है। बट ये सेल मुझे आज ही आई है। जैसे आप देख सकते हो चेक माई फैक्ट्स, मतलब आप जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप वेट लॉस बिफोर आफ्टर, जहाँ तो वेट लॉस का शब्द को भूल ही जाइए कि आप अपनी स्टोरी पिन में यूज़ करेंगे। और एक है, हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी एक और सेल आ चुकी है। ये आई है फोर्टी सिक्स डॉलर की। किसी ने एक बॉटल खरीदी है ओकिनावा फ्लैट वैली टॉनिक की। आपको मैं ये बता दूं, ये भी pinterest के थ्रू ही आई है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्यों आपका pinterest का अकाउंट बार बार बैन होता है और आप क्या करके उसको बैन होने से रोक सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, बिकॉज pinterest में अगर एक बार आप आपके अकाउंट में ट्रैफिक आने लगे तो आप उससे रेगुलर इनकम कर सकते हैं, वो भी विदाउट किसी एफर्ट के। बस आपको लोगों की पिन ही डालनी होती है उठाकर। अगर आप चाहे तो खुद की पिन को रैंक करवाना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पर, तो आप अपनी खुद की पिन बनाकर भी रैंक करवा सकते हैं। वो मैंने सभी कुछ अपनी सीरीज में बताया हुआ है। अगर आपने अभी तक वो सीरीज नहीं देखी तो आप वो देख सकते हैं। लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा उसका। तो गाइज वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर कर दीजिए, ताकि आप कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिस ना कर दें। आपको मेरे चैनल से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जैसे देखिए मैंने ऑलमोस्ट सभी टॉपिक कवर किए हुए हैं। अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो गाइस जैसे आप देख सकते हैं हमारी फोर्टी सिक्स डॉलर की सेल आई। अगर मैं आपको लास्ट थर्टी डेज में दिखाऊं तो एक हमको पहले सेल आई थी एटी फाइव डॉलर्स की, तब हमारी टू बॉटल्स सेल हुई थी। अब ये हमारी एक बॉटल सेल हुई है। प्रमोट मैं अभी भी ओकिनावा को ही कर रहा हूँ, बट बीच में क्या हुआ था कि जो मैंने सीरीज में अकाउंट दिया था उसको लोगों ने एग्जैक्टली सेम कॉपी पेस्ट कर दिया था, तो इस वजह से मुझे उसको बंद करना पड़ा। बिकॉज अगर मैं उसको एज इट इज चलने देता तो ना मेरी सेल आनी थी ना आप लोगों की आनी थी। तो please guys exact copy paste मत किया करो, उस वीडियो से आइडिया लिया करो और अपना माइंड यूज करके किया करो, तभी आपको बेनिफिट्स होगा। मैं आपको एग्जैक्ट स्ट्रेटजी बता सकता हूँ, बट करना आपको अपने माइंड से है। अगर आप सेम ही चीज़ कॉपी पेस्ट करते जाओगे तो आपको सेल नहीं आएगी और फिर आप बोलोगे कि मुझे सेल नहीं आ रही है। तो इस वजह से मैं बोल रहा हूँ, अगर मैं हेल्थ एंड फिटनेस का बता रहा हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि आप सभी को हेल्थ एंड फिटनेस में ही जाना है। आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जिसमें आपको ज़्यादा इंटरेस्ट हो आप उस उस नीश को भी चूज़ कर सकते हैं। ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। जैसे देखिए इस मंथ हमने ओनली pinterest से ही वन थर्टी टू डॉलर्स अर्न कर लिए हैं। मैं आपको एक बार अंदर जाकर दिखाता हूँ इसके अपने हॉप लिंक के। तो ये देखिए यहाँ पर भी ये सेल दिखा रहा है फोर्टी सिक्स डॉलर की। आपको मैं रिपोर्टिंग में जाकर दिखाता हूँ।
तो ये देखिए, ये सभी होप्स काउंट है जो हमें डेली के क्लिक्स आते थे हमारे एफिलिएट लिंक पर। ये बेसिकली 11 14 इसलिए शो कर रहा है बिकॉज मैंने टेस्ट किया था पहले, मेरे इससे पहले पांच अकाउंट ब्लॉक हो चुके हैं, जस्ट इसको पता करने के लिए कि pinterest क्यों अकाउंट को ब्लॉक कर रहा है। और आप लोगों को मैं ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि pinterest क्यों अकाउंट्स को ब्लॉक करता है और आप कैसे उससे बच सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, वीडियो को एंड तक देखना। और अगर आपको वीडियो वैल्यूएबल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना गाइस, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है आपके लिए और अमेजिंग कंटेंट लाने के लिए। जैसे आप देख सकते हैं 12 हॉप, 14, 16, 11 ऐसे डेली की हॉप्स आती है। बट ये सेल मुझे आज ही आई है। जैसे आप देख सकते हैं वहाँ पर भी सिक्स तारीख को सेल आई थी, इसमें मुझे 22 हॉप्स आए हैं। और मैं आपको प्रोडक्ट भी दिखा दूँ तो ये देखिए यहाँ पर एफ बी टॉनिक लिखा है। टोटल हॉप काउंट ये मुझे फर्स्ट मंथ का बता रहा है, इस मंथ का बता रहा है। इसमें टोटल हॉप काउंट मुझे 142 आए हैं। और देखिए इनिशियल ऑर्डर फॉर्म पर 13 जाने गए हैं और ऑर्डर फॉर्म के इंप्रेशन 9 है और सेल्स काउंट हमारी 1 हुई है, मतलब एक सेल हमारी हुई है जो कि अभी दिखा रहा है 46 की। ये देखिए लास्ट 14 डेज का दिखा रहा है। इसको अगर मैं लास्ट 30 डेज में करूँ तो, तो देखिए यहाँ पर हॉप्स भी काफ़ी आ रहे थे, 81 हॉप्स, 65 हॉप्स। तो इस चीज़ से आपको बिल्कुल भी डीमोटिवेटेड नहीं होना बिकॉज ये ऑर्गेनिक ट्रैफिक है, इसमें हॉप्स आएंगे, बस आपको काम करते रहना है। अगर आपके एक या दो हॉप्स भी आ रहे हैं तो आप सही ट्रैक पर हो। अगर आपके मान लीजिए एक दिन में 58 या 100 हॉप्स भी आते हैं, अगर फिर भी सेल नहीं आती तब भी डीमोटिवेट नहीं होना बिकॉज ऑर्गेनिक ट्रैफिक को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। आपको बस काम करते रहना, आपकी सेल जरूर जनरेट होगी। इससे आपको ये जरूर पता चल जाएगा कि आप राइट डायरेक्शन में काम कर रहे हो, कि आपका पेज अच्छे से ग्रो हो रहा है और लोग उसमें इंटरेस्ट भी ले रहे हैं। अब मैं चलता हूँ आपको pinterest का अकाउंट दिखाता हूँ। मैं एग्जैक्ट तो नहीं दिखाऊंगा, आप इसको भी कॉपी कर लेंगे वरना मैं हाइड कर दूंगा सारी इन्फॉर्मेशन को। तो मैं आपको अकाउंट दूँ तो ये देखिए, ये है मेरा अकाउंट। आप अभी देख सकते हैं ओनली 78 के मंथली विजिटर्स आ रहे हैं। ये भी मेरी दो स्टोरी पिन्स थोड़ी बहुत रैंक करी थी उस वजह से है, और ओनली वन फॉलोअर्स है। आप देख सकते हैं वन फॉलोअर में मुझे सेल आ चुकी है। तो इस चीज़ में फॉलोअर्स बिल्कुल भी काउंट नहीं करते, चाहे आपके एक फॉलोअर है चाहे जीरो फॉलोअर है। ये डिपेंड करता है आपने एसईओ कितना अच्छा किया है, आपकी पिन्स अपीलिंग है कि नहीं, लोग उस पर क्लिक करेंगे कि नहीं करेंगे। अगर मैं एनालिटिक्स दिखाऊं तो देखिए कुछ भी नहीं, एनालिटिक्स कुछ भी नहीं शो कर रहा बिकॉज अकाउंट अभी जस्ट मैंने 3-4 दिन पहले ही बनाया है। मैं टेस्ट कर रहा था कि अकाउंट क्यों ब्लॉक हो रहे हैं pinterest के, उस वजह से मेरे 5 अकाउंट पहले बैन हो चुके हैं। मैं आप लोगों को बता दूं, मैं भी आपके जैसा हूँ, मेरे भी अकाउंट ब्लॉक होते हैं, तो इससे डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना। बट अब मुझे पता चल चुका है कि अकाउंट डीएक्टिवेट क्यों हो रहे हैं, और जो भी अकाउंट डीएक्टिवेट हो रहे हैं वो हो रहे हैं हेल्थ एंड फिटनेस नीश के, और किसी नीश के अकाउंट डीएक्टिवेट नहीं कर रहा है pinterest बिकॉज ऑफ pinterest ने अभी अभी रिसेंटली प्राइवेसी पॉलिसीज अपडेट की है, अपने बहुत से अपडेट किए हैं, उसमें ये स्पैम को बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करता। आपको मैं बताता हूँ मेन आप लोगों के अकाउंट बैन होने का कारण, जैसे मैं बिजनेस होम फीड में जाकर दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए, ये सभी स्टोरी पिन्स है, ये यहाँ पर दिख रही होगी आपको। इसने 11 पेजेस अपलोड किए, इसने एक एक पेज अपलोड किया। तो हमारा जो मेन रीज़न है ब्लॉक होने का, हम जो स्टोरी या आइडिया पिन जिनको बोल सकते हैं, जैसे मैं आपको दिखाऊं क्रिएट, तो ये देखिए आइडिया पिन, जब मैंने सीरीज लॉन्च की तब ये स्टोरी पिन था, अब ये बट आइडिया पिन हो चुका है। तो आइडिया पिन के साथ ही इसने बहुत से रूल्स अपने चेंज कर दिए हैं। जैसे देखिए इसने ओनली पिन डाली हुई है एंगेजमेंट के लिए, इसने कोई कॉल टू एक्शन नहीं दिया, कोई वेट लॉस बिफोर आफ्टर की नहीं इमेज डाली हुई, इसने जस्ट ऐसे ही डाली हुई है। तो आप लोगों के ज़्यादातर अकाउंट्स ब्लॉक होने का कारण क्या है कि आप जहाँ तो यहाँ पर स्टोरी पिन्स में मैक्सिमम कन्वर्जन के लिए वेट लॉस बिफोर आफ्टर की इमेजेस या वीडियोस डालते हो, वो भी pinterest बिल्कुल कंसीडर नहीं करता, बिकॉज इसकी रीच होती है एक एक स्टोरी पिन की रीच लगभग वन मिलियन तक होती है, क्योंकि सिक्स हंड्रेड के तो मेरे पिछले अकाउंट में आ चुकी थी रीच, जो मेरा ब्लॉक हो चुका है अब एक स्टोरी पिन से। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसमें कितना पोटेंशियल है। तो इसलिए जब आप इस पर कोई टेक्स्ट लिखते हो, जैसे link in description, visit our website, link in description, या वांट टू लूज वेट, या हाउ टू लूज वेट, इसमें से कोई भी आप वेट लॉस के रिगार्डिंग या कोई भी आप कॉल टू एक्शन देते हैं कि हमारी हमारे लिंक पर विजिट करो, तो उस वजह से आपका अकाउंट बैन होना ही होना है। आपको क्या करना है, आपको story pins as it is डालनी है, आपको उसमें कुछ भी टाइटल वगैरह नहीं देना। टाइटल देना है तो अपनी पिन के रिगार्डिंग थोड़ा बहुत दे सकते हैं, ये बिल्कुल भी उसमें नहीं बोलना कि कि want to know more know more visit our website, want to lose weight naturally या want to lose weight fast then visit our website, link in description, ये चीज़ तो भूल ही जाओ, आपको ये देनी ही नहीं है यहाँ पर। इसके इंस्टेड आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपली स्टोरी पिन्स डालिए, उससे एंगेजमेंट लीजिए, जो लोग इंटरेस्टेड हो गए वो खुद ब खुद आपकी प्रोफाइल विजिट करेंगे एक बार, देन जिनको आपकी प्रोफाइल अच्छी लगी वो आपको फॉलो भी करेंगे और आपके लिंक पर क्लिक भी करेंगे। तो ये इसकी बेस्ट बात है, आप विदाउट कॉल टू एक्शन दिए हुए भी स्टोरी पिन से मैक्सिमम एंगेजमेंट हासिल कर सकते हैं। देन जो सेकंड बात आती है कि आप लोगों का अकाउंट क्यों बैन होता है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो इंस्टाग्राम में बड़े बड़े पेजेस हैं, जैसे जिनके वन मिलियन या फाइव हंड्रेड के फॉलोअर्स हैं, वो लोग क्या करें उनसे वीडियोस या इमेजेस उठाकर एग्जैक्टली पेस्ट कर देते हैं, सेम टू सेम पेस्ट कर देते हैं। बट आप लोगों को ऐसा नहीं करना, वो भी एक रीज़न है आपका अकाउंट बैन होने का। आपको क्या करना है कि अगर आपने कोई बड़ा इंस्टाग्राम पेज है उसमें से आपने वीडियो उठा ली, तो आपको उस वीडियो को रीनेम जरूर करना है और एक बार चेक कर लेना है कि उस सेम इंस्टाग्राम अकाउंट का pinterest पर कोई अकाउंट तो नहीं है। अगर वो अकाउंट हुआ तो आप उस वीडियो को मत डालना। अगर आप ऐसे ऐसे ही डालते रहोगे उस वीडियो को विदाउट रीनेम किए हुए, तो आपके अकाउंट बैन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। Because Pinterest की न्यू प्राइवेसी पॉलिसी मैंने पढ़ी हुई है, उसमें इसने साफ साफ लिखा है कि कॉपीराइट इशू भी आ सकता है, जहाँ तो अगर कोई मिसकंसेप्शन या मिसलीडिंग क्लेम्स करता पकड़ा जाता है तो उसका अकाउंट विदाउट किसी रीज़न के सस्पेंड कर दिया जाएगा। और ये सिर्फ हो रहा है हेल्थ एंड फिटनेस नीश में, बिकॉज इंडिया से बहुत ज़्यादा users health and fitness niche को प्रमोट कर रहे हैं affiliate marketing करके। तो इस वजह से हेल्थ एंड फिटनेस में कंपटीशन तो है ही है, साथ ही साथ वो pinterest अकाउंट भी बहुत ज़्यादा सस्पेंड कर रहा है। तो ये चीज़ें, इन चीज़ों को कंसीडर करना आपको ये ज़रूर हेल्पफुल साबित होंगी और आपका अकाउंट भी बैन नहीं होगा। अगर मैं आपको इसकी प्राइवेसी पॉलिसी दिखाऊं तो, तो ये देखिए, ये pinterest की जब आप आइडिया पिन अपलोड करते हैं तो उसकी ये प्राइवेसी पॉलिसी है, आपको एग्री करना पड़ता है। यहाँ पर be kind, ensure content doesn't insult to और पुट अदर्स डाउन। तो चेक माई फैक्ट्स, मतलब आप जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप वेट लॉस बिफोर आफ्टर, जहाँ तो वेट लॉस का शब्द को भूल ही जाइए कि आप अपनी स्टोरी पिन में यूज़ करेंगे। और एक है बी अवेयर ऑफ ट्रिगर्स, मतलब सेंसिटिव कंटेंट नहीं आप डाल सकते, कोई अडल्टिंग कंटेंट नहीं आप डाल सकते। देन यहाँ पर देखिए डू नॉट हार्म और मॉडल, मॉडल इंक्लूजन, इसका मतलब है कि अगर आप स्टोरी पिन डालते हैं और एक ही ग्रुप्स को बार बार टैग करते हैं, जैसे मान लीजिए आप वेट लॉस के रिलेटेड आपका अकाउंट है, आप बार बार वेट लॉस के ही टैग्स को टारगेट कर रहे हैं कि वेट लॉस हो गया, हेल्थी वेट लॉस, लाइक इससे रिगार्डिंग फिटनेस हो गया और वेट लॉस फॉर वुमेंस, मतलब उसमें टैग्स आते हैं, जो लोग कर रहे होंगे उनको पता चल जाएगा। आप उनको ही टैग करें तब भी आपका अकाउंट बैन होगा। आपको क्या करना है, हर बार जब भी आप स्टोरी पिन डालेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट टैग्स को अपनी स्टोरी पिन में आपको डालना है। उससे होगा क्या कि आपकी स्टोरी पिन की स्प्रेड भी ज़्यादा होगी और pinterest उसको ब्लॉक नहीं करेगा कि ये सेम ही कम्युनिटी में अपनी पोस्टें क्यों डालता है। तो इससे भी आपके ब्लॉक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और देखिए make sure do not harm यहाँ पर लिखा है, make sure any call to action और चैलेंजेस इज सेफ। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कोई कॉल टू एक्शन मत दीजिए, कोई वेट लॉस से रिलेटेड कोई फेक क्लेम मत कीजिए। एग्जैक्ट जैसे स्टोरी पिन है आप उसको ऐसे ही डालिए, तब ये आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगा और आपका अकाउंट बैन नहीं होगा। अगर आपका अकाउंट मान लीजिए फिर भी बैन होता है तो आपको एक मेल आएगी, उसमें क्लिक here for appeal की ऑप्शन होगी, आप वहाँ पर क्लिक कीजिए। अगर बाय बाय मिस्टेक pinterest ने आपका अकाउंट बैन कर दिया होगा तो वो वहाँ से रीएक्टिवेट कर देगा। अगर नहीं होता तो आपको हिम्मत नहीं हारनी है, न्यू अकाउंट बनाइए और फिर से ट्राई कीजिए। और जो गलतियाँ आपने पहले अकाउंट के टाइम में की थी वो गलतियाँ आप वहाँ पर मत करना। तो यही होती है affiliate marketing, जितना आप टेस्टिंग करोगे उतना आपके सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो गाइज अगर आप में से फिर भी किसी को डाउट हो, कोई चीज़ ना समझ में आए, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर मुझसे मैसेज करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो थैंक यू गाइज, यही था आज की वीडियो के लिए। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना गाइज। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।